पाकिस्तान की चैंपियन ट्रॉफी तो बढ़ गई जहां से निकली थी।
और इंडिया वाले अब क्या कहते हैं, हम जय शाह के पाँव पड़ जाएं और इंडिया वाले क्या चाहते हैं?
इंडिया वालों, अगर आप पाकिस्तान चैंपियन ट्रॉफी ना खेलें तो आप भूल जाएंगे कि हम आपके साथ दोबारा मैच खेलेंगे।
टेस्ट में अभी नौवें नंबर पे गए हैं जनाब, तीसरे नंबर तीसरी पोजीशन से डायरेक्ट नौवें नंबर पे। ठीक हुआ, ऐसे ही होना चाहिए। जब आप चौदह चौदह इनिंग्स खेल लेंगे अपनी टीम के लिए और एक पचास भी नहीं करेंगे तो ये तो पता नहीं क्यों लीनियंट है शायद इनका। तो मुझे आज तक तो रैंकिंग इनका कोई समझ नहीं आई, इनका क्या क्राइटेरिया है, क्या अल्गोरिदम है, क्या हिसाब किताब है। बेचारा बिल्कुल ऐसे शक्ल उठा के कभी इधर से उधर, उधर से उधर। ओ भाई, जब तक अपनी बल्ले से परफॉर्मेंस नहीं आएगी कोई बात नहीं सुनेगा, कोई भी नहीं सुनेगा। और लोग ठीक है यार, इसकी तो अपनी टीम में जगह नहीं है, ये क्या कप्तानी करेगा।
अब आईसीसी की जो टेस्ट रैंकिंग आई है नहीं, उसमें बाबर आजम को तीसरे नंबर से उठा के नौवें नंबर पे मारा गया है। मतलब तीसरे से उठा के नौवें पे मारा गया, छह दर्जे तंजली बाबर आजम की, मतलब आप कह लो। और अभी पाकिस्तान में ये ट्रेंड चल गया है, ये किस तरह हो सकता है कि जी एक टेस्ट मैच की ए, ए, से आप बाबर को किस तरह नीचे फेंक सकते हो, कम से कम पांचवें तक फेंको। ये ना बाबर आजम के जो फैंस हैं ना, ये बहुत ही घटिया किस्म के फैंस हैं, लिटरली मैं बताता हूँ।
खैर, पाकिस्तान की क्रिकेट टीम तो बिल्कुल भी फाइन और शाइन नहीं है पिछले बहुत से अरसे से, और दो ढाई साल हो गए हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक शर्मिंदगी वाली परफॉर्मेंस दिखाई जा रहे हैं। तो ज्यादा कंसर्निंग बात तो यह है कि पाकिस्तान की रैंकिंग वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में नंबर आठ पे, और अभी चांस बिल्कुल भी, पहले भी खैर नहीं था, रियलिस्टिक चांस तो था ही नहीं। हम जरा थोड़े मजे ले रहे थे अपने कैप्टन के कि हाँ जी कैप्टन साहब ने निगाह रखी हुई है टॉप टू टीम्स में फिनिश करने की, तो वो बांग्लादेश के साथ ही वो तो गुब्बारे से हवा निकल गई ठुस करके। तो ज्यादा कंसर्निंग बात वो है कि हमारी जो टीम की रैंकिंग है वो दिन ब दिन नीचे नीचे और और नीचे जाती जा रही है। ये प्लेयर्स अभी इनके साथ ठीक होना शुरू हुआ है। बाबर आजम पिछले कई अरसे से, बल्कि काफी महीने साल हो गए हैं कि टॉप फाइव में across the format he is there. Babar Azam is there across the format. T twenty one day में अभी भी पहले नंबर की रैंकिंग है। वर्ल्ड कप में कुछ किया नहीं है बाबर आजम ने, कुछ नहीं किया पचास ओवर के वर्ल्ड कप में, और अभी भी नंबर वन रैंकिंग की जो है बैट्समैन ओडीआई में बाबर आजम इस साल तो ओडीआई खेला नहीं। टेस्ट में अभी नौवें नंबर पे गए हैं जनाब, तीसरे नंबर तीसरी पोजीशन से डायरेक्ट नौवें नंबर पे। ठीक हुआ, ऐसे ही होना चाहिए। जब आप चौदह चौदह इनिंग्स खेल लेंगे अपनी टीम के लिए और एक पचास भी नहीं करेंगे तो ये तो पता नहीं क्यों लीनियंट है शायद इनका। तो मुझे आज तक तो रैंकिंग इनका कोई समझ नहीं आई, इनका क्या क्राइटेरिया है, क्या अल्गोरिदम है, क्या हिसाब किताब है, ये क्या इनकी मेजरमेंट, क्या हिसाब किताब होता है, और तब जाके ये रैंकिंग निकलती है। काफी मैंने इस पे पढ़ने की भी कोशिश की, लेकिन आप सोचते कुछ है, होता कुछ है। कभी किसी को बिल्कुल बकवास ही रैंकिंग दे देते हैं, कभी किसी को बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के, मोर और लेस अजीब किस्म के इनका हिसाब किताब है।
तो खैर अभी ये जनाब जाके नौवें नंबर पे गिरे और अगर लिटन दास दूसरी बारी में शुरू में कैच पकड़ लेता तो ये टॉप टेन से छुट्टी हो जानी थी। होना ये चाहिए इनके लिए। देखें ना, पाकिस्तान की टीम वो तीनों फॉर्मेट में कहीं पे भी नहीं है, आसपास भी नहीं है, पांचवें छठे सातवें इस तरह के नंबरों पे। दुनिया में काम की टीमें ही आठ दस हैं, दस भी मैंने ज्यादा बता दी हैं, मतलब जिनके के साथ समझते हैं कि चलो जी कंपीट हो सकता है। ऊपर की तीन चार तो अलग है, नीचे वाली नीचे वाली चार पांच अलग है। तो उसमें से भी अगर आपकी टीम एंड के नंबरों पे फिनिश कर रही है तो आप किस चक्कर में जनाब टॉप में बैठे हुए हैं? आप किन नंबरों, किस चक्कर में टॉप फाइव में इतने अरसे से मौजूद हैं? तो ये बिल्कुल ठीक हुआ, परफॉर्मेंस आ कुछ नहीं रही, टीम दिन ब दिन नीचे खड्डे में गिरी हुई है। लेकिन जब हम रैंकिंग निकाल के देखते हैं तो जनाब अभी भी विराजमान है, ऊपर से मजे से बैठे हुए हैं, बिल्कुल अच्छे शानदार तरीके से। तो बिल्कुल ठीक हुआ है, ये बेहतर हुआ है। जितने भी पाकिस्तान की तरफ से खेले हैं टेस्ट क्रिकेट, पचास से ज्यादा जिन्होंने बारियां ली हैं, इनिंग्स खेली हैं, तो उसमें से सबसे कम एवरेज जो है वो शान मसूद की है। तो जब इस तरह की अथॉरिटी होगी तो कौन सुनेगा भाई तुम्हारी बात? कोई सुनेगा? चार में से चार मैच हार गए हो माशाल्लाह से, ऐसा शानदार लाजवाब रिकॉर्ड आपने कायम किया हुआ है कि वाह। और इसमें मजीद अभी इजाफा ही होगा जिस तरह के हालात चल रहे हैं। एक तरफ यार देखो, कैप्टन की ऐसी अथॉरिटी होनी चाहिए और वो तभी आती है, ये सारी चीजें हैं, रिस्पेक्ट अपनी अर्न करनी पड़ती है, कमांड अपनी बनानी पड़ती है, तो वो परफॉर्मेंस से आती है। चलो एग्जाम्पल रोहित शर्मा की कि उसका तो एक्सपीरियंस काफी है, अभी वो कप्तान बना, नए बच्चे इंडिया की टीम में टेस्ट में काफी आए हैं। Look at the way he said, इधर उधर चल, इधर उधर, यहां पे आओ, यहां पे करो, गार्डन में मत घूमो वरना ये ये डैश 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 डैश। ये बेचारा बिल्कुल ऐसे शक्ल उठा के कभी इधर से उधर, उधर से उधर। ओ भाई, जब तक अपनी बल्ले से परफॉर्मेंस नहीं आएगी कोई बात नहीं सुनेगा, कोई भी नहीं सुनेगा। और लोग ठीक है यार, इसकी तो अपनी टीम में जगह नहीं है, ये क्या कप्तानी करेगा।
पाकिस्तान टीम टेस्ट रैंकिंग और ओडीआई और जो वो टी ट्वेंटी रैंकिंग में मतलब बदतरीन जगह पे आ चुकी है। मतलब इससे बाहर, इससे बाद फिर यही होगा कि पाकिस्तान टॉप टेन से बाहर हो जाएगा, आप ऐसा कह सकता हूं। मैं इंडियन टीम की बात करूंगा तो सर वो टॉप मतलब हमेशा टॉप पे है, मतलब वन, वन पे है, आप ऐसा कह लो वन पे है, बिल्कुल वन पे है। इसके ऊपर बात करेंगे। अगर मैं सबसे पहले बात कर लूं बाबर आजम की, देखिए बाबर आजम पिछले दो ढाई साल से कुछ भी नहीं कर रहा। अब तो वो पिछले दो ढाई साल से घंटे का अपने रन भी नहीं कर रहा, मतलब अब तो वो अपने रन भी नहीं कर रहा। पहले तो वो कम से कम अपने कर देता था, अब वो अपने भी नहीं कर रहा। अब आईसीसी की जो टेस्ट रैंकिंग आई है नहीं, उसमें बाबर आजम को तीसरे नंबर से उठा के नौवें नंबर पे मारा गया, मतलब तीसरे से उठा के नौवें पे मारा गया, छह दर्जे तंजली बाबर आजम की। मतलब आप कह लो और अभी पाकिस्तान में ये ट्रेंड चल गया है, ये किस तरह हो सकता है कि जी एक टेस्ट मैच की से आप बाबर को किस तरह नीचे फेंक सकते हो, कम से कम पांचवें तक फेंको। ये ना बाबर आजम के जो फैंस हैं ना, ये बहुत ही घटिया किस्म के फैंस हैं, लिटरली मैं बताता हूँ। वो बाबर आजम कहता है ना कि मैं तो हूं ही हूं, आप मेरे से भी एक्स्ट्रा प्रो मैक्स हो। मतलब इनको अभी भी वो रैंकिंग्स का चक्कर और रैंकिंग्स और वो फलाना, मतलब अभी भी ये रैंकिंग्स में फंसे हुए हैं। बेशक वो पाकिस्तान को कुछ नहीं करके दे रहा, इनको रैंकिंग्स चाहिए उसके ऊपर और उसको भी अपनी रैंकिंग्स ऊपर चाहिए। आप टीम इंडिया की बात करो, रोहित शर्मा, जायसवाल और विराट कोहली, मतलब एक छठवें नंबर पे, एक सातवें पे और एक आठवें पे है टेस्ट रैंकिंग में। भाई क्रिकेट भी नहीं खेल रहे वो। विराट कोहली को टेस्ट क्रिकेट खेले कितना टाइम हो गया, आप खुद ही देख लो। वो जनवरी में कोई साउथ अफ्रीका का अगेंस्ट खेली थी, उसके बाद उसने खेली नहीं है, उसके बाद खेली नहीं है उसने। अभी भी वो आठवें नंबर पे है विराट कोहली। सोचो अभी वो इंग्लैंड वाली वो सीरीज खेल जाता तो विराट तो पहले तीन में होता आपकी नजर में, ऑब्वियसली वो पहले तीन में होता, लेकिन अब वो बंदे रैंकिंग्स के लिए सर नहीं खेलते। यशस्वी जायसवाल, रोहित शर्मा छठवें पे है, जायसवाल सातवें पे है और विराट आठवें पे है टेस्ट रैंकिंग्स में। और टीम इंडिया के प्लेयर्स का ही राज है। और देखिए ये वो एक बात तो कम से कम मैं करूंगा, ये अब वो रैंकिंग्स हैं जो प्लेयर डिजर्व करते हैं। अब जायसवाल की जो परफॉर्मेंस है टेस्ट क्रिकेट में वो बंदा डिजर्व करता है, रोहित शर्मा की जो परफॉर्मेंस है टेस्ट क्रिकेट में वो बंदा डिजर्व करता है, विराट कोहली की जो परफॉर्मेंस है वो बंदा डिजर्व करता है। ये तो इसमें कोई दो राय नहीं है। हाँ, बाबर आजम की जो परफॉर्मेंस थी, बाबर आजम डिजर्व नहीं करता। बाबर आजम के पिछले दो साल में टेस्ट क्रिकेट में एक पचास नहीं है। बाबर पिछले दो साल से टेस्ट क्रिकेट में बाबर आजम की बीस की एवरेज है, मतलब चौदह इनिंग्स में बाबर का जीरो पचास है, बीस की एवरेज है, दो सौ अस्सी रन है बाबर आजम के। आप किस तरह जस्टिफाई कर सकते हो? अभी भी इस घंटे के फैंस सोशल मीडिया पे वो वो कर रहे हैं कि बाबर के साथ ज्यादती हो गई है, फलाना होगा तो टमका। अब भाई शर्म कर लो थोड़ी सी, हया कर लो थोड़ी सी। असली चीज तो अब आई है ना, असली चीज तो अब आई है। अब वो टॉप टेन से बाहर होगा, अब वो किसी भी रैंकिंग्स में आपको नजर नहीं आएगा।
पाकिस्तान को डट जाना चाहिए और पाकिस्तान को ये कह देना चाहिए कि भाईजान हम लोग फारिग हैं, आप हमारी नज़र में फारिग हैं, वो हमें ना कहें फारिग हैं, हम लोग उन्हें कहते फारिग हैं।
हाँ।
ये अगर ना वापस आएंगे जाएं आप मुझे कह कहें कि आपको पता ही कुछ नहीं, आना पड़ेगा उन्हें, खेलना पड़ेगा आके।
मतलब इंडिया को आना पड़ेगा पाकिस्तान। अच्छा।
ये एशिया कप ए, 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 एशिया कप नहीं हो रहा, ये आईसीसी का वर्ल्ड कप है, ये आईसीसी का टूर्नामेंट है।
हाँ।
जो आईसीसी का टूर्नामेंट है ना उसमें आप जल्दी जवाब नहीं दे सकते किसी को, जो मर्जी बन जाए चेयरमैन।
चैंपियंस ट्रॉफी बढ़ गई है पक्की, आप तो बस छोड़ के जा रहे हैं। अब पहले एशियन के काउंसिल उनके हाथ में थी, एशिया नहीं हुआ। अब इनके पास चैंपियंस ट्रॉफी मतलब आईसीसी पूरे इनके अंडर आ गई है, चेयरमैन बन गया है। अब पाकिस्तान की क्रिकेट कैसे रिले करेगी? पहले इंडिया वाले आ नहीं रहे थे, ऊपर से चेयरमैन वाला भी इन्होंने तोहफा में दे दिया।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम
अच्छा मिस, रिसेंटली ये न्यूज़ आई कि भाई आईसीसी के जो चेयरमैन है वो जय शाह बन गए, जो कि बीसीसीआई के चेयरमैन थे इंडिया के। क्या आपको लग रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो चैंपियन ट्रॉफी होनी है वो खतरे में आ गई है और इंडिया ऑफिशियली ना कर जाए कि भाई हम नहीं आ रहे?
पाकिस्तान की चैंपियन ट्रॉफी तो बढ़ गई जहाँ से निकली थी। यकीन करें जिस दिन से, जिस टाइम से कह लें ये न्यूज़ वगैरह सुनी है, मैंने कहा यार चैंपियन ट्रॉफी तो गई।
गई।
चैंपियन ट्रॉफी के अंदर सबसे ज़्यादा जो हाइप होती है वो पाकिस्तानी और इंडिया के मैचेस की थी, और जो वेट कर रहे थे यार इंडिया टीम पाकिस्तान में आएगी, लाहौर में कज़ाफ़ी के अंदर खेलेगी और हम लोग देखेंगे मैचेस, यकीन करें वो दिल टूट गया।